हर बार अगर वही नाश्ता खा खा कर बोर हो चुके हों तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू से बना हुआ बहुत ही मज़ेदार चटपटा नाश्ता। आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पाँच से छः उबले हुए आलू ले लिए हैं। ये आलू छोटे साइज़ के थे इसलिए मैंने पाँच छः लिए हैं। अगर आप बड़े साइज़ के आलू ले रहे हैं ना तो सिर्फ आपको दो आलू लेने हैं। अब क्या करेंगे, इन आलूओं को हम ग्रेटर की मदद से कद्दूकस कर लेंगे। तो आप मैश करने की बजाय इसको कद्दूकस ही करिएगा, क्योंकि बिल्कुल भी लम्स नहीं रह जाने चाहिए आलू के, एकदम स्मूथ आलू तैयार होना चाहिए, ठीक है। तो मैश करेंगे तो थोड़े बहुत टुकड़े यानी कि फुटकी रह जाती है, इसलिए कोशिश करिए कि कद्दूकस कर लीजिए। तो इसी तरह से हम सभी आलूओं को कद्दूकस कर लेते हैं। अब हम इसमें चटपटा सा फ्लेवर देंगे, तो इसके लिए मैंने एक चम्मच भर करके ले ली है रेड चिली फ्लेक्स। साथ ही में हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग से फ्लेवर और खुशबू बहुत बढ़िया जाता है। स्वाद अनुसार डालेंगे नमक और साथ ही में एक चौथाई चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। यहाँ पर बहुत ही बेसिक सिंपल से मसालों का हमने इस्तेमाल किया है, बट फ्लेवर बहुत ही अच्छा जाता है। हाँ, अगर आपको कोई स्पेशल मसाला डालना हो, जैसे चाट मसाला हुआ या पेरी पेरी मसाला या कोई भी आपके पास हो जो आपको फ्लेवर पसंद हो, आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप इसमें मैगी का मैजिक मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब आलूओं में बाइंडिंग देने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं आधा कप चावल के आटा का। चावल के आटा की जगह आप यहाँ पर मैदा या फिर कॉर्नफ्लोर का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से कर लेते हैं मिक्स और इसमें बिना पानी डाले हुए, याद रखिए आलूओं में काफ़ी मॉइस्चर होता है, इसलिए आपको पानी एक बूंद भी नहीं डालना है और अच्छे से इसको समेटते हुए डो के फॉर्म में लाना है। तो आज के जो उबले आलू थे ना, वो बिल्कुल भी गीले नहीं थे। कभी-कभी क्या होता है, आलू हम कुकर में पड़े रहने देते हैं तो आलू बहुत गीले हो जाते हैं। तो उस स्टेज पर आपको क्या करना है, आलूओं को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देना है, ठीक है। या फिर थोड़ा सा चावल का आटा का इस्तेमाल आपको ज़्यादा करना पड़ेगा। वैसे मैं जो रेशियो बता रही हूँ उसमें बिल्कुल परफेक्टली बाइंडिंग आ जाएगी और आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल परफेक्ट इसका डो बना के तैयार कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा मोयन लगाते हैं, तो मोयन हमें ऊपर से लगाना है ताकि आलू का जो ये डो है ना, ये चिपके ना हाथों में। तो एक चम्मच भर करके, छोटी चम्मच हम तेल लेंगे और ऊपर से डालेंगे और इसको अच्छे से मसल मसल कर तेल के साथ मिक्स करेंगे। अब ये जो डो है बिल्कुल चिपकेगा भी नहीं और इसमें मोयन भी बहुत बढ़िया लग जाएगा। तो लीजिए, अब हमारा आलू का डो बन करके बिल्कुल रेडी है, यानी आलू का मिश्रण बिल्कुल तैयार है। हल्का सा इसको हमने सॉफ्ट ही रखा है, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं रखा है। अब हम कोई सा भी एक सरफेस लेंगे। मैंने यहाँ पर एक चॉपिंग बोर्ड ले लिया है और आधे मिश्रण को हम लेंगे, आधे को दोबारा हम इस्तेमाल करेंगे और इसको हम क्या करेंगे, एक रोल तैयार करेंगे पतला सा, क्योंकि हमें इसकी काटनी है छोटी-छोटी सी लोइयाँ।
अब हम चाकू की मदद से इसकी छोटी छोटी सी लोइयां कट कर लेंगे। आप हाथों की मदद से भी कट कर सकते हैं। अब यहाँ पर बहुत ज़रूरी चीज़, अगर आप चाहते हैं नाश्ता पूरी तरह से क्रिस्पी बने, एकदम अंदर भी बाहर भी, तो आपको लोई का साइज़ और भी छोटा रखना है। बट मैं नाश्ता कुछ इस तरह बनाने वाली हूँ कि बाहर से क्रिस्पी रहेगा, अंदर से सॉफ्ट रहेगा, ठीक है। तो मैंने लोई का साइज़ थोड़ा मीडियम ही रखा है, ठीक है। तो आपकी चॉइस है, अगर और छोटा साइज़ करेंगे तो नाश्ता बिल्कुल क्रिस्पी बनेगा। तो चलिए इसको हम प्लेट में निकालते जाते हैं और इसी तरह से एक एक लोई को उठा करके हम बॉल्स का शेप दे देंगे, एकदम गोल गोल सा कर लेंगे और सभी बॉल्स को हम एक प्लेट में रखते जाते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ये चिपकती नहीं है, बिल्कुल आसानी से बन जाती हैं। तो इसी तरह से हमने जो आलू का कुछ मिश्रण बचा के रखा हुआ था ना, उसकी भी बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है जूस निकालने वाली मशीन। ये मशीन जो ऑल इन वन सेट आता है ना, जिसमें हम लोग aalu ke chips वगैरह कट करते हैं, उसके साथ आता है या अलग से भी मिल जाता है, ठीक है। अगर आपके पास इस तरह से नहीं भी है तो वो भी मैं आपको तरीका बता दूंगी कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्या करेंगे, हम एक लोई को रखेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसको हम दबाएंगे और फैलाना स्टार्ट कर देंगे। थोड़ा सा नीचे की तरफ इस तरह से दबाते हुए फैलाएंगे ताकि अच्छे से ये जो लाइन इसमें दिख रही है ना जूसर में, ये लाइन अच्छे से इसमें ड्रॉ हो जाए। और बस अब हम इसको जेंटली निकाल लेंगे। और ये देखिए कितनी बढ़िया इसमें डिज़ाइन निकल के आई है, बहुत ही यूनिक डिज़ाइन लग रही है और देखने में ये काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। तो इनको हम एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरह से हम सभी लोई में एक एक करके डिज़ाइन बना के तैयार करेंगे। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, बस लोई को टॉप पार्ट पर रखना है, हल्का सा प्रेस करना है और नीचे की तरफ इसको दबाते हुए फैलाना है और उंगलियों की मदद से थोड़ा सा इसको दबाना है। और ये लीजिए कितनी प्यारी सी हमारी डिज़ाइन निकल के आई है। तो इसी तरह से हम सभी लोइयों की डिज़ाइन निकाल के तैयार कर लेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा तरीका, जिनके पास ये जूसर वाली मशीन नहीं है वो क्या कर सकते हैं। एक लोई को किसी भी सरफेस पर रखिए और इसको चपटा करिए, ठीक है, हथेली की मदद से दबा करके इस तरह से फैला लीजिए। और अब लीजिए एक फोक यानी कांटा, और कांटे की मदद से इसकी कॉर्नर वाले हिस्से पर इस तरह से घुमाते हुए डिज़ाइन बना दीजिए। ये देखिए चारों तरफ से डिज़ाइन बना देनी है। तो ये भी एक बढ़िया सी डिज़ाइन निकल के आती है। जिनके पास वो जूसर नहीं है तो वो इस तरीके से बना सकते हैं। तो दोनों ही डिज़ाइनें अलग-अलग हैं, तो आपके पास जो चीज़ अवेलेबल हो उस हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए मैं मशीन से सारी और भी डिज़ाइन बना के तैयार कर लेती हूँ।
तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने सभी स्नैक्स को बना करके तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। बहुत ही प्यारी सी यूनिक सी डिज़ाइन बन के आई है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। हाई फ्लेम पर तेल को गरम कर लिया है। अब एक एक करके हम स्नैक्स को कढ़ाई में डालते जाएंगे और जब आप इन स्नैक्स को डालना स्टार्ट करें गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको बढ़िया से तलना है ताकि ये अंदर तक बिल्कुल कच्ची ना रह जाए, बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो एक बार में हमने उतने ही स्नैक्स डाले हैं जितने आसानी से कढ़ाई में बन गए हैं। अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको नीचे की साइड तलेंगे और थोड़ी ही देर में, कुछ ही सेकंड में हम इनको उलटना पलटना स्टार्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ये तैरने लगे हैं। तो अब हम इनको करछली की मदद से पलट लेते हैं और उलटते पलटते हुए दोनों साइड से बढ़िया इनको गोल्डन तलेंगे। थोड़ी ही देर में आप देख सकते हो हमने इनको उलटते पलटते हुए बढ़िया से तल लिया है और कितना प्यारा सा इनका कलर आ गया है। जो हमने डिज़ाइन बनाई थी वो भी एकदम उभरी हुई सी आई है, बहुत ही देखने में यूनिक और सुंदर ये नाश्ता लग रहा है। तो चलिए अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखा फ्रेंड्स आपने कि हमने आलू से कितना खूबसूरत सा टेस्टी सा नाश्ता बना के तैयार किया है। अब हम अपना सेकेंड बैच भी इसी तरह से तल करके तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सेकेंड बैच भी हमारा बहुत बढ़िया से तल चुका है, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। निकालने के बाद इसको हम ठंडा होने देते हैं। तो aalu papadi या आलू की मठरी ठंडी हो चुकी हैं और अब ये काफ़ी क्रिस्पी हो गई हैं। तो अभी वैसे ये पूरी तरह ठंडी नहीं हुई है, मुझे वीडियो शूट करना था, बट फिर भी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी हैं। आप इनकी आवाज़ सुनिएगा। तो देखा फ्रेंड्स आपने ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। अब मैं आपको इनको तोड़ करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए, अभी जैसा कि बताया पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई है, लेकिन जैसी ये पूरी तरह से ठंडी होंगी ये एकदम क्रिस्पी करारी हो जाएंगी। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको आज की ये आलू के स्नैक्स की रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसको महीने भर तक स्टोर करिए, चाय के साथ खाइए या मेहमानों को सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें।